हेलो बच्चों, कल अपन ने लेसन नंबर टू के परागकण अंडाशय, जो कि नर युग्मक और मादा युग्मक होते हैं, कहाँ बनते हैं, उनकी संरचना कैसी होती है, इसके बारे में अपन पूरा पढ़ चुके हैं। ठीक है, स्टेप बाय स्टेप अपन आगे आगे बढ़ रहे हैं। पहले आपने पढ़ा परागकण, फिर पढ़ा अंडाशय, दोनों बन चुके हैं, अब ये दोनों मिलेंगे। ठीक है, तो मिलने यानी कि परागकणों का वर्तिकाग्र तक पहुंचने की जो क्रिया है उसे क्या कहते हैं हम? परागण। ठीक है ना, पोलिनाइजेशन, पोलिनेशन। वैसे तो आप पहले भी इस परागण के बारे में पहले पढ़ चुके होंगे, बहुत छोटा सा आपने सिर्फ डेफिनेशन पढ़ी होगी, लेकिन यहाँ थोड़ा सा डिटेल में है। ठीक है ना बच्चों, तो आप कोशिश करिएगा कि आपको ये समझ में आ जाए, और अगर नहीं आया तो आप मुझसे दोबारा पूछ सकते हैं। तो हमारा आज का टॉपिक है परागण, पोलिनेशन। परागकणों का वर्ति परिपक्व होकर पुष्प के परिपक्व वर्तिकाग्र तक पहुंचने की क्रिया परागण कहलाती है। अगर वर्तिकाग्र परिपक्व नहीं होगा तो परागकण वहां पहुंचकर भी कुछ नहीं कर सकता। ठीक है ना, बिल्कुल यूजलेस होगा उस टाइम। तो इसलिए दोनों का परिपक्व होना ज़रूरी है। ये दो प्रकार का होता है, स्वपरागण और परपरागण, सेल्फ पॉलिनेशन और क्रॉस पॉलिनेशन। सेल्फ आप समझ गए होंगे, यानी कि जब परागकण वर्तिकाग्र पर स्वयं ही पहुंच जाते हैं, उन्हें किसी आधार की ज़रूरत नहीं होती है, किसी जरिए की ज़रूरत नहीं होती है, उस वक्त वो क्रिया कहलाती है स्वपरागण। लेकिन जब यह परागकण वर्तिकाग्र पर पहुंचने के लिए कुछ माध्यम का उपयोग करते हैं या कुछ माध्यम के जरिए पहुंचते हैं, तो वो कहलाता है परपरागण। ठीक है ना, डिटेल में पढ़ेंगे अपन इसके अंदर, थोड़ा आप गौर से देखिए। तो हमारा पहला टॉपिक है स्वपरागण। जब एक पुष्प के परागकण स्वयं के पुष्प के वर्तिकाग्र या उसी पादप के दूसरे पुष्प के वर्तिकाग्र पर पहुंचते हैं तो उसे स्वपरागण कहते हैं। ठीक है ना, एक तो खुद का पुष्प यानी एक ही पुष्प के अंदर नर जननांग और मादा जननांग दोनों हैं, परागकण भी बन गए, वर्तिकाग्र भी बन गया, तो उसी पुष्प के अंदर आपस में ही क्रिया कर लेते हैं वो। ठीक है ना, या फिर उसी पेड़ के अंदर जो दूसरा पुष्प होता है, जो जैसे माना ऊपर का परागकण परागकोश परिपक्व हुआ तो परागकण उसमें से बाहर निकला, तो वो बाहर निकलकर जब नीचे गिरेगा तो नीचे के जो पुष्प होते हैं उसी पादप में लगे हुए, वो उसके वर्तिकाग्र पर ये परागकण चिपक जाते हैं। तो ये क्रिया कहलाती है सजात पुष्पी। और जब खुद के पुष्प पर ही होता है तो वो कहलाता है स्वयुग्मन। ठीक है ना? कहने का मतलब ये है कि अपने आप हो रही है क्रिया, किसी की ज़रूरत नहीं है। अगर खुद के पुष्प पर हो तो स्वयुग्मन, और अगर उसी पादप के दूसरे पुष्प पर हो तो सजात पुष्पी परागण। जब एक पुष्प के परागकण उसी पौधे के दूसरे पुष्प के वर्तिकाग्र पर पहुँचते हैं तो उसे कहते हैं सजात पुष्पी परागण। इसे किसमें देखने को मिला है? मक्का में, ककड़ी में, लौकी में, और स्वयुग्मन देखने को मिला है मटर में। ठीक है ना? अब स्वपरागण के लिए पुष्प में कुछ अनुकूलन पाए जाते हैं, यानी उस पादप में कुछ ऐसी शारीरिक शारीरिक संरचनाएँ होती हैं जो इन्हें स्वयुग्मन यानी कि स्वपरागण होने के लिए ही मजबूर करती हैं। वो चाहकर भी परपरागण नहीं कर सकते। तो वो कौन कौन से अनुकूलन होते हैं? फर्स्ट, उभयलिंगता, सबसे खास ज़रूरी है। वैसे तो परपरागण में भी आप पढ़ सकते हैं ये, लेकिन स्वपरागण के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि जो पुष्प होता है उसमें दोनों जननांग उपस्थित होने चाहिए, तभी उनमें स्वपरागण होगा। ठीक है ना बच्चों? तो जिन पौधों में नर और मादा जननांग एक ही पुष्प में पाए जाते हैं उसे उभयलिंगता कहते हैं। दूसरा, समकाल परिपक्वता। समकाल यानी कि नर जननांग और मादा जननांग का जो परिपक्वन का जो समय होता है वह एक ही होना चाहिए। यानी पुष्प जब उगेगा तो उस पुष्प में जब नर जननांग और मादा जननांग वृद्धि कर रहे होंगे तो वो दोनों एक साथ ही परिपक्व होने चाहिए, एक ही समय पर, तभी स्वपरागण हो सकता है, अन्यथा नहीं होगा। तो पुष्प में नर और मादा जननांगों के परिपक्व होने का समय साथ यानी कि समान होना चाहिए। दूसरा है अनुल अनुल अनुन्मिल्यता, थोड़ा अजीब सा शब्द है। ऐसे पुष्प कभी नहीं खिलते। ठीक है ना? आपने कुछ पौधे ऐसे देखे होंगे, वैसे आपने देखे नहीं होंगे क्योंकि आप जो पौधे देखते हो उनमें सब अच्छे तरीके से पुष्प वाले दिखाई देते हैं। ये आपको ऐसी जगह दिखाई देते हैं जहाँ पर सूरज का प्रकाश बहुत कम पहुँचता है। ठीक है ना? इसलिए उनकी पत्तियों में कोई रंग नहीं होता, वो भद्दे होते हैं दिखने में। तो ऐसे पुष्प कभी नहीं खिलते हैं जो द्विलिंगी होते हैं, लेकिन होते द्विलिंगी है, ये खास बात है उनके अंदर। यानी पुष्प अगर बंद है तो बंद कंडीशन में भी उसके अंदर नर जननांग और मादा जननांग दोनों हैं, जिनमें केवल स्वपरागण ही होता है। यह रंगहीन तथा भद्दे होते हैं, इसलिए कोई भी कीट इस पर नहीं बैठता। उदाहरण वायोला, ड्रोसेरा आदि।
ठीक है ना? तो ये तीन कंडीशन ऐसी होनी चाहिए पौधप में, पादप में, जब उनमें स्वपरागण होता है। अब आ जाओ अपन पर परागण दूसरा कंडीशन। जब परागकण वर्तिकाग्र पर किसी माध्यम के द्वारा पहुँचते हैं तो वो घटना कहलाती है पर परागण लेकिन किसी अन्य पादप के पुष्प पर, स्वयं के नहीं। जब एक पुष्प के परागकण किसी दूसरे पौधे के पुष्प के वर्तिकाग्र पर विभिन्न माध्यमों द्वारा, माध्यम कौन से होते हैं? वायु, जल, कीट द्वारा पहुँचते हैं तो यह क्रिया स्वपरागण कहलाती है। ठीक है ना? इसी प्रकार, सॉरी, परपरागण। इसी प्रकार परपरागण के लिए भी पादप के अंदर कुछ अनुकूलन होते हैं, जिसकी वजह से वो परपरागण ही कर सकते हैं। वो चाहकर भी स्वपरागण नहीं कर सकते। तो उसमें पहला है एक लिंगता, यानी कि जब ऐसे पुष्प होते हैं जिनमें केवल एक ही जननांग पाई जाते हैं, या तो नर जननांग या मादा जननांग, तो ऐसे प्रजाति के पादप कभी भी स्वपरागण नहीं कर सकते, उनमें हमेशा परपरागण ही होगा। ठीक है ना? आम के पौधे में ऐसा देखने को मिला है कि कुछ पौधे नर पुष्प वाले उग जाते हैं उसमें, ज़्यादातर तो वो सब द्विलिंगी होते हैं वैसे तो, लेकिन कुछ पौधे कभी-कभी नर जननांग वाले उग जाते हैं। तो ऐसे पादप, ऐसे पेड़ में कभी भी आम नहीं आते, क्योंकि आम बनाने के लिए आम क्या है, एक फल है, उस फल में बीज होता है, तो बीज बनाने के लिए ज़रूरी है जायांग का पाया जाना, और जायांग एक मादा जननांग है। तो जब पादप नर जननांग वाला होगा, नर पुष्प वाला होगा, तो उसमें कभी भी फल नहीं उगते। दूसरा देखो आप, भिन्न काल परिपक्वता। अगर मान लीजिए कोई पादप ऐसा है जिसमें पुष्प, जिसके पुष्पों में दोनों जननांग मौजूद हैं, नर जननांग और मादा जननांग, किंतु उनके परिपक्व होने का समय अलग-अलग है। पहले जनना मादा जननांग परिपक्व हो गया, नर जननांग परिपक्व हुआ ही नहीं है, परागकण बने ही नहीं है अभी तक, लेकिन अंडाशय पूरे तरीके से तैयार है। तो ऐसी कंडीशन में भी पादप पर परागण कर लेते हैं। ठीक है ना। कुछ पौधों में परागकोश तथा वर्तिकाग्र की परिपक्व होने का समय अलग अलग होता है, इसलिए इनमें परपरागण होता है। अगला तीसरा, नहीं अभी इसमें और है, साल्विया नामक पौधे के परागकोश वर्तिकाग्र से पहले परिपक्व हो जाते हैं। ठीक है ना, देखिए आ गया साल्विया पौधे के परागकोश वर्तिकाग्र से पहले परिपक्व हो जाते हैं, यह गुण पूर्वता कहलाता है। इसी प्रकार इसका अपोजिट ब्रेसिकेसी रोजेसी में जायांग, ये कुलों के नाम है, पादप के नहीं है, कुल के, जिसमें बहुत सारे पादप आते हैं।
जायांग परागकोश से पहले परिपक्व हो जाते हैं, यह गुण स्त्री पूर्वता कहलाता है। ठीक है ना, तीसरी कंडीशन स्वबंधता स्वबंधता। कभी कभी आनुवंशिक कारणों से एक पुष्प के परागकण स्वयं के वर्तिकाग्र पर नहीं पहुँच पाते और पुष्प के कोई एक जननांग विकसित नहीं होता है। ऐसी घटना स्वबंधता कहलाती है, जैसे कि अंगूर, सेब और राखी बेल, इनमें ऐसा होता है। ठीक है ना, मतलब जब पुष्प के अंदर नर जननांग और मादा जननांग दोनों उत्पन्न तो हो जाते हैं, लेकिन दोनों में से एक ही परिपक्व हो पाता है, एक नहीं होता। या तो नर जननांग परिपक्व नहीं होगा या मादा जननांग परिपक्व नहीं होगा। तो ऐसी कंडीशन में स्वबद्धता कहते हैं। उसके बाद आता है हारकोगेमी, प्राकृतिक अवरुद्धता। प्राकृतिक रूप से कुछ कंडीशन ऐसी आ जाती है कि पौधे चाहकर भी स्वपरागण नहीं कर पाते, तो उन्हें परपरागण ही करना पड़ता है। जैसे कि एक जब प्राकृतिक संरचनात्मक अवरोध के कारण स्वपरागण नहीं होता तो यह क्रिया हारकोगेमी कहलाती है। जैसे कि केरियोफिलेसी कुल के पौधों के पुष्प में वर्तिका, वो जो लंबी सी गर्दन होती है, तथा पुंकेसर की लंबाई अलग अलग होती है, जिससे इसमें स्वपरागण नहीं होता। मैं आपको फोटो दिखाने की कोशिश करता हूँ। देखिए बच्चों, ये है वो कंडीशन जिसको अपन बोलते हैं हारकोगेमी। इसमें आपको पुष्प का ये जायांग भाग दिखाई दे रहा है, जिसका सबसे ऊपरी भाग वर्तिकाग्र कहलाता है, बीच का जो गर्दन है वर्तिका, और ये फूला हुआ भाग अंडाशय। इसके जस्ट नीचे आप दिखाई दे रहे हैं आपको छोटे छोटे परागकोश वाले पुंकेसर, ठीक है ना। अब देखिए इनके अंदर जो परागकण बनेंगे उनको कहाँ पहुँचना है, यहाँ पर। क्या ये संभव है? नहीं है। तो होगा क्या, ये परिपक्व होकर फटेंगे, नीचे गिरेंगे, पानी के जरिए किसी और दूसरे पुष्प पर पहुँच जाएँगे, हवा के जरिए पहुँच जाएँगे, लेकिन यहाँ नहीं पहुँचेंगे। तो जब किसी और पुष्प पर चले जाएँगे तो ऑटोमेटिक क्या हो गया, परपरागण। ये अगर इस पर आ जाए तो स्वपरागण हो जाएगा। तो इसको बोलते हैं प्राकृतिक अवरोध। अपने आप ही ऐसी कंडीशन उत्पन्न हो गई पौधे में, पुष्प में, कि ये इस तक नहीं पहुँच पाते। तो ऐसी कंडीशन में भी परपरागण होता है। ये भी एक प्रकार का अनुकूलन है, ठीक है ना बच्चों, ठीक है। उसके बाद अगला आता है विषमवर्तिकाग्र। प्रिमरोज नामक पौधे में दो प्रकार के पुष्प उत्पन्न होते हैं, एक वो जिसमें वर्तिका लंबी व पुंकेसर छोटे होते हैं, तथा दूसरे वो जिसमें वर्तिका छोटे और पुंकेसर लंबे होते हैं। ये इसका थोड़ा अगला रूप है। इसमें दो प्रकार के पुष्प पाए जाते हैं केवल प्रिमरोज नामक पौधे में। इवनिंग प्रिमरोज, रात की रानी एक पौधा आपने नाम सुना होगा, उसकी बात हो रही है ये, जो सिर्फ रात के टाइम ही उसके फूलों में खुशबू महकती, दिन में आप सूंघोगे तो आप सोचोगे कि आप कोई कागज़ सूंघ रहे हो, इस प्रकार का पौधा होता है, इसलिए उसका नाम ही रात की रानी रखा है।
तो पर परागण की विधियाँ। पर परागण जैविक तथा अजैविक कारकों द्वारा होता है। ठीक है ना? जैविक यानी कि जो जीवित प्राणी होते हैं और अजैविक कारक जो जीवित प्राणी नहीं है मतलब कोई और ज़रिया। पहला है अलैंगिक कारक, सॉरी, अजैविक कारक। इसमें पहला आता है वायु परागण। हवा, जब हवा चलती है तो पुष्प के परागकोशों पर जो परागकण अटके रहते हैं, जब परागकोश फट जाता है, दरार चल जाती है तो उसमें कुछ परागकण उसके सतह पर अटके रहते हैं। जैसे ही ज़ोर से हवा चलती है तो वो हवा के साथ उड़कर दूसरे स्थान पर चले जाते हैं, दूसरे पुष्प पर चले जाते हैं। तो ये घटना कहलाती है वायु द्वारा परागण। ठीक है ना? ऐसा किसमें देखने को मिलता है? मक्का में, समुद्री घास में। दूसरा है जल द्वारा परागण। जैसी हवा की कंडीशन वैसी ही जल की कंडीशन। जब पराग कणों का स्थानांतरण जल के द्वारा होता है, मतलब जब पराग कण परागकोश परिपक्व होते हैं, फटते हैं और परागकण बाहर निकलते हैं तो वो नीचे गिरते हैं। नीचे क्या होता है? पानी। या पानी नहीं भी होता, मान लीजिए ज़मीन पे गिर गए, बरसात हुई, बरसात के ज़रिए वो पानी से बहते बहते दूसरे स्थान पर पहुँच गए। ठीक है ना? या ऐसे पादप जो पानी में ही उगते हैं, उनके पुष्पों में तो परागण इसी विधि द्वारा होता है। ये वेलिसनेरिया जो पादप है ये जलीय पादप है। हाइड्रिला जो पादप है ये जल पा जल का पादप है। जल की घास होती है जो जल के अंदर उगती है। इनमें इसी प्रकार से परागण होता है। ठीक है ना? तो जब जल के द्वारा परागकण वर्तिका पर पहुँचते हैं तो वह कहलाता है जल द्वारा परागण। तो ये दोनों आते हैं अजैविक कारकों में। अब हम पढ़ेंगे जैविक कारक, जीवित प्राणी। इसमें सबसे पहला आता है कीट। आपने देखा ही होगा मधुमक्खी, तितली, टाटिया, ये सब फूलों के ऊपर बैठते हैं, रस चूसते हैं क्योंकि इनका भोजन भी है और यह उनसे अपना दूसरा काम भी करते हैं, जैसे मधुमक्खी उनसे रस बना लेती है। तो जब यह फूल पर बैठते हैं तो पराग कण इनके पैरों पर चिपक जाते हैं और जब यही कीट दूसरे पादप के पुष्प पर जाकर बैठेंगे तो उसका वर्तिकाग्र पर ये परागकण वहीं रह जाते हैं। तो परागण हो गया ना। मधुमक्खी, तितली, टाटिया आदि कीट जब मक, मकरंद के लिए पुष्प पर बैठते हैं तो परागकण इनके पैरों पर चिपक जाते हैं। जब यही कीट अन्य पुष्प पर बैठते हैं तो परागकण वर्तिकाग्र पर चिपक जाते हैं। इस प्रकार पर परागण होता है। तीस प्रतिशत सॉरी अस्सी प्रतिशत पर परागण मधुमक्खी द्वारा होता है। मधुमक्खी तो आप जानते ही हैं। किसी ने, महान वैज्ञानिक ने कहा है कि अगर सब पूरी दुनिया से मधुमक्खी को हटा दिया जाए, इनको समाप्त कर दिया जाए, ख़त्म कर दिया जाए, तो तीन सालों के अंदर पूरी ज़मीन के सारे इंसान मर जाएँगे।
क्योंकि भोजन का ज़रिया पेड़ पौधे हैं और पेड़ पौधों में भोजन कब बनेगा? जब परागण क्रिया होगी। और परागण के लिए मधुमक्खी का होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये टाटिया, तितली, ये तो सीज़न के टाइम आते हैं जब फूल अच्छा जैसे बहुत तेज़ धूप होगी या बरसात होगी, तब यह इतना ज़्यादा वो दिलचस्पी नहीं लेते। जब लेकिन तो मधुमक्खी ज़रूर रोज़ाना हज़ारों किलोमीटर की दूरी तय करती है, सिर्फ़ मकरंद के लिए। इसका जब आप आगे की क्लास में जाएँगे तो आप इस पर पूरा एक चैप्टर पढ़ेंगे, तब आपको समझ में आएगा कि मधुमक्खी कितनी मेहनत करती है। और वो शहद बनाने के लिए मेहनत तो कर ही रही है, लेकिन साथ में अपना भी कितना बड़ा काम कर रही है, वो परागण कर रही है। ठीक है ना बच्चों? तो दूसरा आता है पक्षी द्वारा परागण। वैसे तो इसके द्वारा बहुत कम परागण होता है, क्योंकि बहुत छोटे पक्षी इस प्रकार की क्रिया करते हैं। उष्णकटिबंधीय पौधों में पक्षियों द्वारा परागण होता है। पक्षी मकरंद के लिए इन पुष्पों पर आते हैं तथा परागकण पक्षियों की चोंच पर चिपक जाते हैं। और जब वो किसी दूसरे पुष्प पर जाते हैं तो वो परागकण उस वर्तिकाग्र पर चिपक जाते हैं। ठीक है ना? एक पर किस, किन पौधों में होता है सेमल और पलाश। एक छोटा सा पक्षी होता है, इतना सा बिल्कुल तितली के बराबर। उसी के द्वारा होता है ये परागण बस। आप चाहते हैं कि कबूतर कर दे, कौवा कर दे तो ऐसा नहीं होगा। तीसरा आता है चमगादड़ द्वारा परागण। ये रात के समय होता है। जो पुष्प रात में खिलते हैं, उनमें जब चमगादड़ रात को उड़ती है और उन पेड़ों पर बैठती है उनका मकरंद चूसने के लिए, तब वो ये परागण कर देती है। कुछ पुष्प रात्रि में खिलते हैं तथा मकरंद स्रावित करते हैं। इसमें परपरागण चमगादड़ द्वारा होता है, क्योंकि चमगादड़ रात्रि में ही उड़ते हैं। उदाहरण, कदम्ब का वृक्ष, कचनार का वृक्ष, गोरख, इमली आदि, इन सभी में चमगादड़ द्वारा होता है। ठीक है बच्चों, चलिए अगला टॉपिक है अपना परागण। एक तरीके से आपका पूरा हो चुका है। ठीक है, अगला टॉपिक देखिए, अपन ने जो अभी तक चैप्टर पढ़े हैं उसमें तीन चीज़ें पढ़ी हैं। अभी तीन चीज़ें हैं जिसमें आपके अभी तक एक चीज़ हुई है। पहली, निषेचन एक बीज की घटना है। ठीक है ना, निषेचन को आप बीज का सेंटर मान लो, उसके ऊपर निषेचन से पहले की घटना है और उसके नीचे निषेचन के बाद की घटना है। तो अपन अभी किस पे चल रहे हैं? निषेचन से पहले की घटनाओं में, जिसमें परागकोश का परिपक्व होना, उनमें परागकणों का बनना, उसी प्रकार मादा जननांग का परिपक्व होना, जायांग का परिपक्व होना, अंडाशय का परिपक्व होना, उसमें अंडाणुओं का बनना, उन दोनों का मिलना, यानी कि परागण। यहाँ तक अपन पहुँच चुके हैं। अभी अपन आगे बढ़ रहे हैं। जब निषेचन टॉपिक आएगा तब अपन सेंटर पे पहुँचेंगे। अभी तक अपन किस पे चल रहे हैं? निषेचन से पहले की घटनाओं में।
एक टॉपिक अपना उस नोटबुक में नहीं हो रहा है तो उसके लिए मैं आपको अलग से बता रहा हूँ। स्वपरागण का महत्व, ठीक है ना? ऐसे परपरागण का महत्व ही पढ़ेंगे अपन। इसमें पहले अपन पढ़ेंगे लाभ, ठीक है? इसमें स्वपरागण सुनिश्चित और परागण कम खर्च होते हैं, यानी कि संभावना पूरी पूरी है कि परागण सफल हो जाएगा। स्वपरागण का उपयोग परागण की फेल सेफ विधि में होता है, उदाहरण सूरजमुखी। इसमें संयुग्मजी संतति बनती है, संयुग्मजी मतलब खुद ही के सब, ठीक है ना? संयुग्मजी का एक तरीके से आप ये समझ सकते हैं जैसे कि उसी पुष्प का ही परागकण और उसी पुष्प का ही जायांग, तो दोनों के जो आनुवंशिक संरचना है वो बिल्कुल समान होंगी, ठीक है ना? उसको बोलते हैं संयुग्मजी। इसका उपयोग प्योर लाइंस को बरकरार रखने में होता है। मतलब अगर अपन चाहते हैं कि किसी पादप के कुछ खास कैरेक्टर हैं, जैसे कि कोई फूल बहुत अच्छा पत्तियों वाला है, बहुत खूबसूरत फूल है, हम चाहते हैं कि इसमें कभी बदलाव नहीं हो, तो उसमें हमेशा स्वपरागण ही करवाना चाहिए। अगर परपरागण होगा तो उसके लक्षण बदल जाएंगे, क्योंकि परपरागण में परागण किसी और के आ जाते हैं। तो इसको यह अनिश्चित काल तक किसी जाति को, किसी जाति की सर्वोच्चता सर्वोच्चता को बरकरार रखता है। इसमें पौधे के, पौधे को ज़्यादा परागण बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, पुष्प को आकर्षक होने की ज़रूरत नहीं होती है, नुकसानदायक और बेकार लक्षणों को प्राकृतिक रूप से निकाल दिया जाता है। ये तो इसके लाभ हो गए, लेकिन इसकी हानियाँ भी है। पहला, नए लक्षण कभी भी विकसित नहीं होंगे। नए लक्षण प्रकट करने के लिए परपरागण ज़रूरी है। विभिन्नता और वातावरण में अनुकूलन में कमी आती है। जैसे कोई पादप किसी वातावरण में उग रहा है लेकिन फूल खिलते हैं और वो मर जाता है, फल तक उसकी ज़िंदगी नहीं पहुंचती, तो ऐसी कंडीशन में ज़रूरी है परपरागण कराया जाना। उस कंडीशन में ऐसे पौधे उसी वातावरण में रहने वाले उसी प्रजाति के पौधे जो जीवित रहते हैं उनका परागण उस वाले पौधे के साथ डालेंगे तो वो पौधा भी जीवित रहने वाला हो सकता है, लेकिन अगर ऐसा नहीं होगा तो वो वातावरण के अनुकूल नहीं होगा। समय के साथ रोगों के प्रति प्रतिरोधक क्षमता कम होती जाती है, तो परपरागण में ये बढ़ जाती है वापस। अप्रभावी लक्षण लगातार प्रकट होते रहते हैं, मतलब ऐसे लक्षण जो पादप के लिए ज़रूरी नहीं है फिर भी वो अगली पीढ़ी में आते रहते हैं, क्योंकि स्वपरागण हो रहा है ना, उसी पुष्प का है सब कुछ, तो वो ऐसे कैसे लक्षण भी आगे बढ़ते रहते हैं जो हमें ज़रूरत नहीं होती उसकी। त्रुटिपूर्ण लक्षणों को बाहर करने का कोई रास्ता नहीं होता। प्रबलता और जीवन क्षमता कम होने के कारण समय के साथ उपज होती है, ठीक है ना। इसी प्रकार हम पढ़ेंगे परपरागण के लाभ हानि।
देखिए लाभ पर परागण, इसके द्वारा आर्थिक रूप से महत्वपूर्ण पौधों में पाई जाने वाली स्वबंधता को प्री प्रीपोटेंसी दूर की जा सकती है। इसके लिए बागबानी वाले दो या दो से अधिक प्रजातियों के पौधों को अधिक उपज के लिए उगाते हैं। आप ये शब्द आपको कंफ्यूज कर रहा होगा। प्रीपोटेंसी ये एक प्रकार से स्वयंबद्धता ही वाली कंडीशन वाली को कोई अलग मीनिंग दे रखा है। उपज निम्नतम औसत के से अधिक होती है। इसमें खराब लक्षण बाहर हो जाते हैं, नुकसानदायक अप्रभावी लक्षण प्रकट नहीं होते हैं। इसके द्वारा बहुत से एलील्स उत्पन्न होते हैं। एलील मतलब जीनों की जोड़े। स्वपरागण से आनुवंशिक पुनर्योजन के द्वारा विभिन्नता उत्पन्न होती है। इस प्रकार बने, इस प्रकार से बनने वाली संतति संकर खोज या हेटेरोसिस के कारण जनकों से अच्छी होती है। स्वपरागण से नई प्रजातियों का विकास होता है, सॉरी परपरागण से। इसके द्वारा रोगों के प्रति प्रतिरोधक क्षमता बढ़ जाती है, क्योंकि जब दो पादपों के जीन मिलते हैं तो दोनों में जो जैसे एक पौधा है मान लीजिए मादा पुष्प वाला या जायांग वाला, वो कमज़ोर है, उसके जीवन के हिसाब से वो कमज़ोर है, उसकी प्रतिरोधक क्षमता कम है और वो जल्दी से मर जाता है। तो अगर उस पर ऐसे पादप के परागकण आ जाए जो कि बहुत स्ट्रॉन्ग प्रतिरोधक क्षमता वाले होते हैं, तो जब उनसे जो नया पादप बनेगा वो भी अधिक प्रतिरोधक क्षमता वाला उत्पन्न होगा। इसके द्वारा संतति में वातावरण में बदलाव के प्रति अनुकूलनता बढ़ जाती है। वो तो जाहिर सी बात है, जब नए नए लक्षण मिलेंगे तो अनुकूल तो पौधे होंगे ही, क्योंकि किसी भी पादप की जाति के लिए किसी भी वातावरण में स्थित होने के लिए ज़रूरी है उनमें विभिन्नता उत्पन्न होना, यानी विभिन्न लक्षण प्रकट होना जो उन्हें उस वातावरण में रहने के अनुकूल बनाते हैं। पर परागण द्वारा बनने वाली संतति जीवन के संघर्ष में ज़्यादा सफल होती है, ठीक है ना। यानी किसी प्रजाति के अंदर कोई संघर्ष करना पड़े तो पर स्वपरागण वाली जल्दी नष्ट हो जाती है और परपरागण वाली अधिक समय तक रहती है। अब देखें हानियाँ। इसमें परागकणों की बहुत बर्बादी होती है, क्योंकि बहुत दूर तक जाते हैं ना, उड़ते हुए जा रहे हैं, तो मान लीजिए सौ उड़ते हुए गए और दस ही पहुँचे पुष्पों पर तो नब्बे नष्ट हो गए। क्योंकि इसे सुनिश्चित करने के लिए बहुत सी युक्तियों की ज़रूरत होती है। चूँकि यह किसी साधन पर निर्भर होता है, इसमें हमेशा दुविधा बनी रहती है, साधन आए नहीं आए, कीड़ा आए नहीं आए, पानी आए नहीं आए। यह आर्थिक दृष्टिकोण से पौधे के लिए उपयोगी नहीं होता। इसमें किसी जाति के अच्छे लक्षण धीरे धीरे हल्के होते जाते हैं, संतति में अवांछित लक्षण आ जाते हैं। ये भी है, अगर परागकण किसी ऐसे पादप से आ गए जो किसी रोग से ग्रस्त था, तो वो उस मादा पादप, मादा जननांग वाले पादप को भी रोगग्रस्त कर देगा। तो ये हमारे परपरागण की हानियाँ भी हैं कुछ।
आजकल जो परपरागण वाली प्रोसेस है वो कृत्रिम रूप से भी करवाई जा रही है। हमारे जो एक वैज्ञानिक थे बहुत महान, जिनका नाम आपने सुना होगा, Mendel, John John Gregor Mendel, उन्होंने जो अपने सारे प्रयोग किए थे पादप को लेके, मटर के पौधे को लेके, उन्होंने सब में पर परागण ही करवाया था खुद, और प्राकृतिक रूप से क्या होने दिया, स्वपरागण। कृत्रिम रूप से क्या कराया था उन्होंने, परपरागण, ताकि वो अपने इच्छित लक्षणों को उस पर डाल सके। जैसे कि कोई पादप बोना है, उसमें फूल आया, मटर जो होता है वो द्विलिंगी पादप होता है, तो उन्होंने क्या करा, जायांग के उनके वो काट दिए परागकोश, जायांग को बढ़ने दिया, और उस पर लंबे पादप के परागकण लेकर उस पर उन्होंने खुद उसको डाला, पर परागण करवाया कृत्रिम रूप से। तो कृत्रिम संकरण, कृत्रिम संकरण ही बोलते हैं इसको, ठीक है ना। विपुंसन, जब किसी पादप के परागकणों को, परागकोशों को काट दिया जाता है तो ऐसी ऐसी कंडीशन क्या कहलाती है, विपुंसन। हमें केवल पुष्प के क्या यूज में लेना है, मादा जननांग, नर जननांग को हटा दिया अपन ने, वो घंटा वो कंडीशन कहलाती है विपुंसन। उसके बाद है थैलीकरण। जब ऐसा काम किया जाता है कि किसी पुष्प के परागकोशों को काट दिया और फिर दूसरे पुष्प के परागकण लेकर उसके वर्तिकाग्र पर डाले, तो अब उस पर कोई दूसरा परागकण नहीं आना चाहिए, तो इसलिए क्या करते हैं, उस पुष्प के चारों तरफ थैली बांध देते हैं, ठीक है, ताकि कोई और परागकण उस पर नहीं आए, तो उस पर क्रिया कहलाती है थैलीकरण, ठीक है ना बच्चों। तो ये कुछ कंडीशन है। थैलीकरण को बोरिंग, बेनिंग या बोरा वस्त्रावरण भी कहते हैं। ये कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो एक नंबर के सवाल में पूछ लिए जाते हैं। बेनिंग या बोरा वस्त्रा वस्त्रावरण, ठीक है। तो ये हमारे जो टॉपिक थे यह निषेचन से पहले के टॉपिक चल रहे हैं। देखिए अब अगला हमारा टॉपिक है पराग स्त्री केसर पारस्परिक क्रिया। परागण द्वारा परागकण वर्तिकाग्र पर पहुंच चुके हैं। अब परागकण वर्तिकाग्र पर पहुंचकर क्या करते हैं, पराग नलिका बनाते हैं। तो उनके बीच में आपस में पारस्परिक क्रिया होती है। जब किसी पुष्प पर, जैसे मान लीजिए गुलाब का फूल है, अगर उस पर उसके वर्तिकाग्र पर अन्य गुलाब के पौधे के ही परागकण आएंगे तो ही वो आगे प्रोसेस होगी।
मान लीजिए चमेली का परागकण आ गया तो आगे प्रोसेस नहीं होगी, वो वहीं के वहीं रुक जाएगी, उसको अस्वीकार कर देगा, रिजेक्ट कर देगा वर्तिकाग्र उसको। तो इस प्रकार की जो क्रियाएँ होती है जो एक दूसरे के वर्तिकाग्र और परागकणों को पहचानती है, तो उनके बीच की जो क्रियाएँ होती है वो क्या कहलाती है? पराग स्त्री के पारस्परिक क्रियाएं। देखिए, प्रत्येक पुष्प का वर्तिकाग्र अपनी ही प्रजाति के परागकणों को स्वीकार करता है, अन्य प्रजाति के परागकणों को अस्वीकार कर देता है। परागकण वर्तिकाग्र पर उपस्थित जल, ठीक है ना, वर्तिकाग्र पर उपस्थित जल, देखिए इस तरीके से बात हो रही है। ये पूरा वर्तिकाग्र बना दिया ऊपर से, परागकण यहाँ पर आ चुका है, इसके चारों तरफ आप जानते हैं बाह्य चोल होता है। तो क्या कर रही हैं वहां पहुंचकर? परागकण वर्तिकाग्र पर उपस्थित जल, शर्करा, प्रोटीन आदि पदार्थों को अवशोषित कर अंकुरित हो जाते हैं, ठीक है ना। अंकुरित मतलब इसके अंदर से कहीं ना कहीं से बाह्य चोल हट जाता है और अंत्य चोल बाहर आने लगता है, अंकुरित हो जाते हैं। अंकुरण के दौरान परागकण का अंत्यचोल जनन छिद्र द्वारा पराग नलिका का निर्माण करता है। देखिए यहाँ से पराग नलिका बनती है, वो पराग नलिका ए से वृद्धि करती हुई आगे बढ़ती है। ए से पूरी वृद्धि करती हुई यहाँ पर जो अंडाशय बन रहा है इसके जनन छिद्र में प्रवेश कर जाती है, ठीक है ना, एक। और फिर इस नलिका में से इसके जो दो केंद्रक बने थे वो दोनों केंद्रक अंदर आते हैं। अंकुरण के दौरान परागकण का अंत्यचोल जनन छिद्र द्वारा पराग नलिका का निर्माण करता है। पराग नलिका द्वारा पेक्टिनेज एंजाइम स्रावित होता है जो वर्तिका वर्तिका यानी कि जो उसकी लंबी सी जो एक गर्दन है इसमें जब इसकी वृद्धि होगी तो बीच में कुछ सेल्स आएगी ना जो इसको रोकेगी इसकी वृद्धि को, तो ये पराग नलिका एक पेक्टिनेज एंजाइम का स्रावण करती है जो वर्तिका की कोशिकाओं को नष्ट कर देता है, मतलब अपने रास्ते से हटा देता है, जिससे पराग नलिका वृद्धि करती हुई बीजांड तक पहुंच जाती है तथा नर युग्मक और मादा युग्मक मिल जाते हैं। इस प्रकार परागण से लेकर पराग नलिका के भ्रूण कोश तक पहुंचने की क्रिया क्या कहलाती है? पराग स्त्री केसर पारस्परिक क्रिया, ठीक है ना, यही हमारा टॉपिक था, पराग स्त्री केसर पारस्परिक क्रिया। तो ये यही वाली कंडीशन है।
आगे समझ में? परागकण यहाँ पर आगे बैठे, यहाँ पर प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, शर्करा का अवशोषित करके अंकुरित हो गए। अंकुरित होने से पराग नलिका बनी, पराग नलिका आगे वृद्धि करती है। वृद्धि करने के लिए इससे पेक्टिनेज एंजाइम स्रावित होता है जो वर्तिका की कोशिकाओं को नष्ट कर देता है, जिससे किसको जगह मिल जाती है और ये वृद्धि करती हुई भ्रूण कोश तक पहुंच जाती है, यानी इनके आपस में क्रिया हो जाती है। तो यही घटना घटना क्या कहलाती है? पराग इस तरीके से पारस्परिक क्रिया कहलाती है, ठीक है ना। तो ये हमारा निषेचन से पहले की जो घटनाएं होती हैं वो हमने पूरी पढ़ ली है। अब हमारा अगला टॉपिक होगा निषेचन, फिर निषेचन के बाद की घटनाएं हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो निषेचन एक बहुत अच्छा टॉपिक है, इसके बारे में हम अगले वीडियो में पढ़ेंगे। Thank you.